Good morning students, today we will study about Copyright Act 1957। तो हम आईटी लॉ के बारे में स्टडी कर पढ़ रहे हैं, तो उसमें हमने आईटी एक्ट जान लिया है कि आईटी एक्ट क्या होता है, कुछ आईएसओ स्टैंडर्ड भी जाने हैं। अब जानेंगे हम कॉपीराइट एक्ट क्या होता है। तो कॉपीराइट एक्ट बेसिकली हम आईएमडी करके कुछ सब्जेक्ट है उसमें भी पढ़े हैं, और ये कॉपीराइट एक्ट 2012 में से नया अमेंडमेंट किया गया था सत्तावन से। तो कॉपीराइट बेसिकली क्या होता है कि कॉपीराइट क्या होता है कि कोई पर्सन ने कुछ नया बनाया, कुछ भी यूनिक बनाया आपने, चाहे तो वो इन्वेंशन हो, चाहे आपका म्यूजिक हो, कंपो पोइट्री हो, या फिर आपकी कोई नोवेल हो, कोई भी बुक हो, या कोई सॉफ्टवेयर है जो आपने यूनिक बनाया हुआ है, तो आपका उसके लिए एक्सक्लूसिव राइट होगा। एक्सक्लूसिव का मतलब एक विशेष अधिकार आपके पास होगा कि उसको कोई दूसरा कॉपी ना कर सके, ना ही कोई उसे इलीगली उसे बेच सके, ना ही कोई इलीगली उसे यूज कर सके। ये आपके पास अधिकार होगा। यदि कोई करता है तो आप उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं, ऐसा कॉपीराइट एक्ट हमें बताता है। तो कहाँ कौन कौन से सब्जेक्ट हैं या विषय हैं जहाँ पे कॉपीराइट एक्ट अप्लाई किया जा सकता है। तो पहला होता है सिनेमाटोग्राफी, जैसे कि साउंड रिकॉर्डिंग हो गया या विजुअल इफेक्ट हो गया, विजुअल इमेज हो गया, मतलब सिनेमा से रिलेटेड जो भी टास्क होते हैं वो हमारे सिनेमाटोग्राफी पे यहाँ पे भी कॉपीराइट अप्लाई किया जाता है। नेक्स्ट होता है आर्टिस्टिक वर्क, जैसे पेंटिंग हो गया, डिजाइनिंग हो गया, यहाँ पे अप्लाई किया जाता है। नेक्स्ट होता है ड्रामेटिक वर्क्स, ड्रामेटिक मतलब कोरियोग्राफी हो गया, या म्यूजिकल वर्क्स में होता है सिंगर्स, कंपोजर्स, इनके लिए। लिटरेरी में हो गए पोएट, पोएट और राइटर्स। और सिक्स होता है साउंड रिकॉर्डिंग के लिए, आपकी कोई यूनिक साउंड रिकॉर्डिंग है आप उसके लिए कॉपीराइट ले सकते हैं आप उसके लिए। नेक्स्ट होता है इसमें कंप्यूटर प्रोग्राम्स, आप कोई यूनिक टाइप का प्रोग्राम्स बनाते हैं या सॉफ्टवेयर बनाते हैं, जैसे फेसबुक है तो फेसबुक का अपना कॉपीराइट है, वो पेटेंट भी है। पोस्टुमस वर्क, हाँ कोई ऐसा भी हो सकता है कि आपने कोई काम किया, आप मरण मरणोपरांत होता है, इसका मतलब कि मरने के बाद भी आपको कॉपीराइट मिल सकता है उस टास्क के लिए। गवर्नमेंट वर्क, कोई गवर्नमेंट वर्क कर रहे हैं आप, कोई एडमिनिस्ट्रेटर हैं आप, कोई स्पेशल टास्क कर देते हैं तो उसके लिए भी आपको कॉपीराइट दिया जाता है। हिस्ट्री की बात करते हैं तो ये फर्स्ट सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था ब्रिटिश पीरियड में अठारह सौ सैंतालीस में। उसके बाद फिर 1911 में पास इंग्लैंड से लाया गया, 1940 में इंडिया में आया, लेकिन सब इसको एक्चुअल जो पारित हुआ ये या लाया गया ये 1957 में आफ्टर इंडिपेंडेंस, मतलब स्वतंत्रता के बाद बनाया गया इसे। ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो ऑब्जेक्टिव में यही रहेगा कि जो ऑथर हैं या कंपोजर्स हैं या कोई भी क्रिएटर है, कॉपी कॉपीराइट ओनर है, कोई भी हो सकता है वो, उसके पास अपना एक अधिकार रहेगा या उन्हें परमिशन मिल जाएगी कि अपने टास्क को आगे बढ़ाएं और उस पर ज़्यादा फोकस करें, क्योंकि उनका अपना टास्क है, अपना वर्क है, तो उसके लिए एक तरह से उन्हें अधिकार मिल गया कि हाँ उनका है, उसे कोई कॉपी नहीं कर सकता। तो उन्हें क्या करता है, एक तरह से एनकरेज करता है कि और आगे बढ़ने के लिए, कुछ और नया करने के लिए।
Stop misuse of copyright, copyright का मिसयूज होने से ये बचाता है, इनका मतलब मेन मोटो ये है इस एक्ट का, कॉपीराइट एक्ट का। It help to protecting the right of a person who hold copyright. जिसके पास कॉपीराइट है किसी वस्तु का, किसी भी चीज़ का, किसी सॉफ्टवेयर का, तो उसे ये प्रोटेक्ट करता है। Copyright given for longer times, copyright ऐसा भी हो सकता है लॉन्गर टाइम के लिए भी दिया जा सकता है। एडवांटेज की बात करते हैं तो it's help to prove copyright in foreign countries. Foreign countries में भी कॉपीराइट अप्लाई किया जाता है। और ऐसा भी होता है कि आपका जो कॉपीराइट है, जैसे कि मान लीजिए कोई अमेरिका की, अमेरिका जैसे एडिसन ने बल्ब बनाया, ठीक है, तो जो बल्ब है, बल्ब अगर इंडिया में आता है, उसकी कुछ यूनिट यहाँ पे अप्लाई की जाती है, तो वहाँ से आने के बाद हमारी गवर्नमेंट उनको कुछ टैक्स पे करती है उसके लिए स्पेशली, और वो जो भी इन्वेंटर हैं, इन्वेंटर तो या उनके फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके लिए कुछ परसेंट उसका मिलता है, ताकि उन्हें, उनके लिए एक अथॉरिटी रहे और उन, उनका क्या इन्वेंशन के लिए उन्हें मोटिवेट करता रहे। It helps author to take immediate legal actions against infringement. हाँ, यदि कोई उसको वायोलेट करता है, मतलब कोई कॉपी करने की कोशिश करता है या कोई उसे इलीगली सेल करने की कोशिश करता है या फिर किसी को ऑफर करता है सेल करने के लिए, तो उसके खिलाफ एक्शन ले सकता है। Registrant certificate is use to author is successor to establish their titles in case of disputes. हाँ, यदि किसी भी तरह का कोई मतभेद या डिस्प्यूट होता है तो वहाँ पे या तो इन्वेंटर या इन्वेंटर के जो भी सक्सेसर रहेंगे वो अपना अधिकार वहाँ पे जता सकते हैं या शो कर सकते हैं। उसके लिए वो सर्टिफिकेट दिया जाता है कॉपीराइट का, जो शो करता है कि हाँ ये जो टास्क है या जो भी ओनर ने बनाया हुआ अपना राइट है वो उनका है, ये शो करता है।